है तो आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर कि JEE में कितना Minimum Percentile हमें चाहिए कि एटलीस्ट हम ये कह सकें कि एक डिसेंट सा Engineering college मुझे मिल सकता है। तो जैसे जो 97 percentile से ऊपर वाले लोग होते हैं उनको तो कंफर्म होता है कि हाँ कोई बढ़िया सा College में मुझे बढ़िया सा Branch मिल जाएगा, तो वो तो मतलब सिक्योर्ड होते हैं। और जो कुछ लोग होते हैं जो 80 percentile से कम वाले होते हैं उन्हें पहले से ही पता होता है कि हाँ मुझे तो कुछ खास मतलब मिलना नहीं है, मुझे स्टेट कॉलेजेस या प्राइवेट कॉलेजेस यही सब चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करना। लेकिन जो मिड रेंज वाले आते हैं 85 percentile से लेकर 95 percentile, 96 percentile, इस रेंज वाले जो आते हैं ना वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं कि मैं किस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करूँ, Branch पे ज़्यादा फोकस करूँ, College पे ज़्यादा फोकस करूँ, या फिर मैं कैसे मतलब जो स्टेट कॉलेजेस है उस पर ज़्यादा फोकस करूँ या सेंट्रल कॉलेजेस पे फोकस करूँ। मतलब बहुत ज़्यादा ना एक कन्फ्यूज़न सा माइंड में होता है कि एग्जैक्टली करना क्या चाहिए और इस मोमेंट पर क्या मेरे लिए सही होगा, क्योंकि आगे का चार साल मुझे वहीं पर रहना। तो मैं यही सब चीज़ों के बारे में बात करूँगा। जैसे मिनिमम कितना Percentile रिक्वायर्ड है ये डिपेंड करता है बहुत सारे फैक्टर्स पे। जैसे इस पे भी डिपेंड करता है कि आप कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं, आपका कैटेगरी क्या है और साथ में कौन सा Branch चाहते हैं। तो अगर मैं एक न्यूट्रल जो भी रिजर्वेशंस वगैरह जो भी चीज़ है अगर उसको हटा के एक न्यूट्रल चीज़ पे बात करूँ ना, तो अगर आपका 92 93 percentile से ऊपर है, अगर इस अराउंड है ना, तो आप जो सेंट्रल College है उस पर आप फोकस कर सकते हैं। जो लोअर एन आई टीज़ हो गए, मिड रेंज एन आई टी में लोअर ब्रांचेज हो गए, या फिर ट्रिपल आई टीज़ हो गए, नए नए जो ट्रिपल आई टीज़ वगैरह बने हैं वो सब हो गया, जी एफ टी आई हो गया, ये सब पे आप फोकस कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे अब मैं जैसे स्टेट पे आना चाहूँगा, डिफरेंट डिफरेंट जैसे तीन सिनेरियो में लेता हूँ। सबसे पहला सिनेरियो कि अगर अगर आप बिहार जैसे स्टेट से आते हैं जहाँ पे होम स्टेट कोटा से कुछ का कुछ खास बेनिफिट आपको नहीं मिल सकता, तो उस केस में आप एक रख सकते हैं कि 94 percentile के अराउंड अगर आपका है या इससे ऊपर है तो आप सिक्योर्ड हो सकते हैं कि हाँ मुझे कोई मिड रेंज एन आई टी में ठीक ठाक सा Branch यानी इलेक्ट्रिकल, सिविल, मैकेनिकल वगैरह मिल जाएगा। और अगर उससे नीचे जैसे आपका 90 percentile के अराउंड आ रहा है तो जो जी एफ टी आईज वगैरह उस पर आप टारगेट कर सकते हैं। तो ये चीज़ जैसे कि है, अगर आप दिल्ली जैसे स्टेट से आते हैं तो वहाँ पे क्या है कि D T U, N S U T और भी बहुत सारे Engineering colleges हैं अच्छे अच्छे, यू एस आई सी टी वगैरह आई पी यू में। तो इन सब स्टेट में जैसे कि क्या होगा कि अगर आपका 94 95 percentile के लगभग आ रहा है तो आपको ठीक ठाक सा Branch मिल जाएगा एक अच्छे College में। मतलब वो College का एक लेवल भी, जैसे D T U, N S U T, N I T के लेवल का College है, तो ये सब जैसे कि हो जाएगा। वहीं पे अगर कुछ जैसे आप बिलोंग करते हैं नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से, तो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में क्या होता है कि जैसे अगर आपका नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट, मतलब मैं बात कर रहा हूँ सेवन सिस्टर्स की, तो वहाँ पे अगर जैसे आपका 85 percentile के अराउंड भी है ना, तो ठीक ठाक सा Branch आपके जो स्टेट का एन आई टीज़ वगैरह उसमें ठीक ठाक सा Branch मिल जाएगा। अब जैसे कि ये बात रहा कि सेंट्रल College या स्टेट College कितने Percentile पे कहाँ पे फोकस करना चाहिए, तो अगर एक मतलब आप ठीक ठाक स्टेट से जैसे कि आते हैं जहाँ पे होम स्टेट कोटा वगैरह का बेनिफिट मिलता है और आपका अगर 90 percentile से ऊपर स्कोर है तो आप एन आई टीज़ वगैरह पे फोकस कर सकते हैं, अपने स्टेट के एन आई टीज़ को सबसे पहले उस पर फोकस कर सकते हैं। और जो अलग एन आई टीज़ है तो कुछ कुछ में चांसेस होते हैं, लेकिन आउटसाइड स्टेट में अगर 93 percentile से ऊपर है ना तब आप ट्राई कर सकते हैं मीडियम एन आई टी में लोअर Branch के लिए। अगर आप लोअर Branch पे जस्ट एन आई टी का टैग ही चाहिए तो फिर आप लोअर एन आई टी जो उधर सेवन सिस्टर्स वगैरह हो गया ना उस तरफ जा सकते हैं। उधर भी हालांकि एन आई टी सिलचर वगैरह, एन आई टी अगरतला वगैरह कुछ हद तक ठीक ठाक है, लेकिन जो नए एन आई टीज़ बने हैं वो उतना ज़्यादा एक्सपोजर वगैरह नहीं होता वहाँ पे।
तो जैसे कि अगर आपका 85 percentile से 90 percentile इस रेंज में है तो फिर आप बेटर होगा कि स्टेट कॉलेजेस पे ज़्यादा फोकस करें। State colleges in the sense मैं क्या कहना चाहता हूँ कि जैसे आप सपोज दिल्ली से बिलोंग करते हैं या उसके आसपास से, तो इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी वहाँ पे टारगेट कर सकते हैं, वहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे कॉलेजेस हैं। अगर आप उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो वहाँ पे ए के टी यू जैसे, उसमें भी गवर्नमेंट कॉलेजेस और प्राइवेट कॉलेजेस जो यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हैं उस पर आप टारगेट कर सकते हैं। आप अगर राजस्थान से हैं तो वहाँ के जो Engineering colleges हैं उस पर आप फोकस कर सकते हैं। तो ऐसे ही आप अपने स्टेट के कॉलेजेस पर या जो भी आपके आसपास जहाँ पे भी आपको अच्छा लगता है, अगर आप स्टेट कॉलेजेस पे ज़्यादा फोकस करेंगे या फिर जो जी एफ टी आईज़ वगैरह है, जी एफ टी आई में जैसे कुछ कुछ ठीक ठाक जी एफ टी आई में जैसे जो आते हैं, जैसे कि एक पंजाब Engineering college तो बहुत अच्छा जी एफ टी आई में आता है, लेकिन उसके लिए आपको उस अकॉर्डिंग Percentile भी चाहिए। जैसे कि संत लोंगोवाल हो गया जी एफ टी आई स्लाइड जैसे कि होता है, जी जी यू बिलासपुर हो गया, गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय हो गया, तो ये सारे जो जी एफ टी आई हैं ये ठीक ठाक में आते हैं। इसमें जैसे कि 85 percentile का राउंड है ना, तो इसमें मिल सकता है। अब डिसाइड मैं आगे वीडियोस बनाऊंगा कॉलेज रिव्यू वगैरह पे, उससे जैसे कि आप ये फिर डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा कॉलेज लेना मेरे लिए ठीक रहेगा, जी एफ टी आई है। मैं जस्ट अभी ये बता रहा हूँ कि कितने Percentile पे कौन सा कॉलेज पे फोकस कर सकते हैं। मेरा जैसे जो वीडियो का कंक्लूजन था वो यही था कि अगर आप 82 मतलब 82, 83 इस Percentile range से लेकर अगर 90, 91 इस Percentile range तक आते हैं ना, तो बेटर होगा कि आपको अगर ब्रांच भी अच्छा चाहिए तो आप स्टेट कॉलेजेस पे ज़्यादा फोकस करें, और अगर उससे ऊपर आ रहा है तो फिर आप एन आई टी पे फोकस करें। क्योंकि जैसे कि अगर बात कर रहे हैं कि आपका 94 percentile के अराउंड आ जा रहा, तो जैसे एन आई टी जालंधर वगैरह, इसमें सिविल मैकेनिकल वगैरह मिल सकता है। और जो मीडियम रेंज एन आई टी है ना, इसमें मीडियम ब्रांच जो कोर ब्रांचेज होते हैं वो सब आपको मिल सकते हैं। लेकिन अगर आपको टेक ब्रांच चाहिए तो फिर आप स्टेट कॉलेजेस पे फोकस कर सकते हैं। स्टेट में भी बहुत सारे अच्छे अच्छे कॉलेजेस होते हैं, मैं आगे वीडियो चलाऊँगा उन सब पे। और अगर उससे जैसे कि आ, मतलब बहुत सारे स्टेट कॉलेजेस में तो ऐसा भी होता है ना कि अगर आप होम स्टेट से हैं तो आपको 80 percentile के अराउंड भी बढ़िया कॉलेज मिल जाएगा। तो ऐसा नहीं है कि 95, 94 percentile से कम आ रहा है तो कॉलेज ही नहीं मिलेगा। बहुत सारे कॉलेज के ऑप्शन होते हैं, बस आपको एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है कि कौन से कॉलेज में मिल सकता है और उसके बारे में जैसे जानने की ज़रूरत है। तो आज का वीडियो बस यहीं तक। आगे की वीडियोस मैं और लाऊंगा जिसमें मैं बताऊंगा कि कॉलेज रिव्यू भी दूंगा और जैसे counselling वगैरह में हेल्प करने के लिए, ये सब का मैं मतलब अभी प्लान कर रहा हूँ और सीरीज़ लाने का। तो आप हमारे साथ बने रहिए, हमारे चैनल के साथ। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।